अब अलग अलग काम के लिए अलग अलग ऐप नहीं, हर दुकानदार की बस एक ही app, big bliss. Big bliss चुनें, केवल तीस सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएं, अपने कारोबार को बढ़ाएं, मुनाफा कमाएं, खुशियां कमाएं। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
दिल्ली, हरियाणा, यू पी समेत देश के कई राज्यों में गर्मी इन दिनों अपना कहर बरपा रही है। अक्सर गर्मी का कहर पंद्रह मई के बाद देखने को मिलता था, लेकिन इस साल अप्रैल की शुरुआत से ही प्रचंड गर्मी हो रही है। तापमान में इजाफा इतना है कि पारा पैंतालीस डिग्री के पार पहुंच चुका है। इस बीच मौसम विभाग ने अनुमान जताया है कि अगले कुछ दिनों तक देश के कम से कम पांच राज्यों में तापमान पैंतालीस डिग्री के आसपास ही बना रह सकता है। इन राज्यों में आपका राजस्थान, यू पी, ओडिशा, हरियाणा और दिल्ली शामिल है। खास तौर पर मई के पहले सप्ताह तक ये कहर जारी रहेगा, लेकिन चार से सात मई के दौरान बारिश का भी अनुमान है, जिससे गर्मी में कुछ राहत मिल सकती है। मौसम विज्ञानी का कहना है कि मई के पहले सप्ताह में बारिश होने की कुछ उम्मीद है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में लगातार पैंतालीस डिग्री के करीब तापमान बना हुआ है। दिल्ली की ही बात करें तो गुरुवार को दिन की शुरुआत ही प्रचंड गर्मी से शुरू हुई थी। वहीं आज दिल्ली का अधिकतम तापमान तिरालीस डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। इसके अलावा शुक्रवार को इसमें एक डिग्री का और इजाफा होने का अनुमान भी था और पारा चवालीस डिग्री सेल्सियस तक गया था। एक तरफ गर्मी ने कहर बरपा रखा है तो वहीं बिजली कटौती इस संकट को और बढ़ा रही है। महाराष्ट्र जैसे राज्यों में बिजली की आपूर्ति बहुत तेजी से बढ़ी है और इसके चलते पावर कट करना पड़ रहा है। यही नहीं, यू पी और दिल्ली में भी कई घंटों की कटौती हो रही है। महाराष्ट्र में कोयले की आपूर्ति भी प्रभावित हो रही है। सूबे में बीस हजार लाख मैट्रिक टन कोयले की कमी है। इसके अलावा राजस्थान में हर दिन करीब चार घंटे फैक्ट्री में पावर कट हो रहा है। वहीं गुजरात और आंध्र प्रदेश ने तो पहले ही औद्योगिक क्षेत्र में बिजली की कटौती कर दी है ताकि रिहायशी इलाकों में आपूर्ति दी जा सके। राजस्थान सरकार ने ग्रामीण इलाकों में चार घंटे की बिजली कटौती शुरू कर दी है, जिसके चलते लोगों को प्रचंड गर्मी से जूझना पड़ रहा है। ये हाल तब है जब मानसून से पहले गर्मी का पीक सीजन अभी आना बाकी ही है।
जम्मू कश्मीर की ही बात करें तो विंटर कैपिटल कहे जाने वाले जम्मू में तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच रहा है। इसके चलते पावर कट हो रहा है और कई इलाकों में पानी की किल्लत भी देखने को मिली है। इसके अलावा ओडिशा के भी करीब चौबीस स्थानों पर तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक पाया गया है। हीट वेव के चलते राज्य में सभी स्कूलों को तीस अप्रैल तक के लिए बंद किया गया है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल ने तो गर्मी की छुट्टियां लू के चलते पहले ही घोषित कर दी। राज्य में स्कूल एवं कॉलेजों को दो मई से ही बंद करने का आदेश जारी किया जा चुका है। Bureau report, Market Times T V.